तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नितेश और स्वागत है फिर से एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, कभी ना कभी आप tatkal ticket ज़रूर बुक किए होंगे, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपका tatkal ticket waiting list में चला जाता है। टिकट वेटिंग बुक हो जाने पर आपके मन में कई सारे सवाल आते हैं, जैसे कि हमारा वेटिंग टिकट confirm होगा या नहीं होगा, अगर confirm होगा तो कितने नंबर तक confirm होगा, या दोस्तों आपके मन में ये भी सवाल आता है अगर टिकट confirm ना हो और वेटिंग में रहे तो क्या हम अपने टिकट को cancel कर सकते हैं या नहीं। और साथ में यह सवाल भी ज़रूर आता ही होगा, अगर आपका टिकट confirm नहीं होता है और वेटिंग में ही रह जाता है तो क्या आपका पैसा refund मिलेगा या नहीं, अगर मिलेगा तो कितना मिलेगा और साथ में कितने दिनों के अंदर मिलेगा। ये सारा डाउट आज के इस वीडियो में आपको क्लियर करने वाला हूं। अगर दोस्तों आपने भी tatkal ticket बुक किया है और आपका टिकट waiting list में चला जाता है तो दोस्तों इस वीडियो में आपका सभी डाउट को मैं क्लियर करने वाला हूं, इसलिए आप इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को भी ऑल पे प्रेस कर दे, ताकि हम ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपके फोन में नोटिफिकेशन जरूर मिले। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता देता हूं, अगर आपका टिकट वेटिंग बुक हो जाता है तो कितने नंबर तक आपका टिकट confirm होगा। अगर दोस्तों आप जहां के लिए ट्रेवल करना चाहते हैं उस रूट के लिए दो या तीन ट्रेन है तो दोस्तों उस ट्रेन में वेटिंग टिकट का confirm होना बहुत ही मुश्किल है। अगर आपका वेटिंग पंद्रह या दस है तो आपका वेटिंग टिकट का confirm होने का चांस बहुत ही कम है। रीजन मैं आपको बता देता हूं, जो भी इंसान tatkal ticket बुक करता है या तो इमरजेंसी में टिकट बुक करता है या तो वो व्यक्ति टिकट बुक नहीं कर पाता है कभी, तो अचानक जाने के टाइम टिकट बुक करता है। यानी कि दोस्तों साफ साफ कहूँ तो शादियों या त्योहारों या अन्य समस्याओं के लिए लोग tatkal ticket बुक करते हैं। कभी कभी पंद्रह वेटिंग या उससे अधिक वेटिंग का भी टिकट confirm हो जाता है, लेकिन ये आपके लक के ऊपर डिपेंड करता है। मेरे केस में हुआ था कि दोस्तों मेरा वेटिंग टिकट पंद्रह था लेकिन आठ पे जाके अटक गया, यानी कि आप समझ सकते हो लटक गया। और दोस्तों चार्ट पेपर होने के बाद मेरा पैसा भी refund आ गया। तो दोस्तों वीडियो के आगे हम जानेंगे कि कितने रुपये refund मिलेगा और हम अपने टिकट को cancel कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। सारा जानकारी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, बस इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक देखना है। एक और बात मैं आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता देता हूं कि confirm tatkal ticket का पैसा refund भी नहीं आता है, जिसके वजह से कोई टिकट cancel भी नहीं करना चाहता है। तो इस बात का आप बिल्कुल ध्यान रखें। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि अगर आपका टिकट confirm नहीं होता है और वेटिंग में ही रह जाता है तो क्या आपका पैसा refund मिलेगा या नहीं मिलेगा, अगर मिलेगा तो कितने रुपए मिलेगा। और दोस्तों कई लोगों के मन में ये भी सवाल आता ही होगा, अभी भी आ रहा होगा कि क्या हम अपने टिकट को cancel कर सकते हैं या नहीं अगर हमारा टिकट वेटिंग में है तो। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि यहाँ पे दोस्तों अगर आप लोगों का टिकट वेटिंग में ही रह जाता है और दोस्तों आपका चार्ट प्रीपेड हो जाता है तो दोस्तों आपका टिकट ऑटोमेटिक cancel हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको cancel करने की कोई भी जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक आपका टिकट cancel हो जाता है। अगर दोस्तों आपने स्लीपर में tatkal ticket बुक किया है तो दोस्तों आपका साठ रुपये चार्ज लगेगा और दोस्तों आपका पूरा पैसा जिस भी मोड से पेमेंट किए होंगे, चाहे आप ऑनलाइन पेमेंट किए होंगे, चाहे दोस्तों आप किसी भी वॉलेट के थ्रू पेमेंट किए होंगे, जहां से दोस्तों आपका पैसा डेबिट होता है उसी में दोस्तों आपका पैसा को क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों साफ साफ आप समझ गए होंगे कि अगर दोस्तों आपका स्लीपर में tatkal ticket बुक होता है और दोस्तों आपका स्लीपर में अगर tatkal ticket waiting ही रह जाता है, confirm नहीं होता है, तो दोस्तों ऑटोमेटिक आपका tatkal ticket cancel हो जाता है और आपका पैसा पूरा refund मिल जाता है साठ रुपये चार्ज लगने के बाद। अगर दोस्तों आपका एसी में अगर टिकट बुक है tatkal ticket, तो दोस्तों आपको पैंसठ रुपये चार्ज लग के आपका पूरा पैसा आपका refund मिल जाएगा। और दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ, आगे वीडियो में बने रहिए, काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि इसका पैसा कितने दिनों के अंदर में आपका पैसा refund मिलेगा। अगर दोस्तों आपका waiting ticket रह जाता है और confirm नहीं होता है तो दोस्तों सात दिनों के अंदर में आपका पूरा पैसा refund मिल जाएगा चार्ज कटने के बाद, यानी कि स्लीपर का साठ रुपये और एसी का पैंसठ रुपये। अब दोस्तों कितने लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि क्या सर हम अपने tatkal ticket को cancel कर सकते हैं, अगर हमारा tatkal ticket waiting में है तो क्या हम अपने टिकट को cancel कर सकते हैं, हमारा पैसा refund मिलेगा या नहीं। क्योंकि दोस्तों हमने पिछले पार्ट में एक वीडियो बनाया था जो कि दोस्तों तीन लाख चल गए हैं। आप लोगों की मेहरबानी से वो वीडियो काफ़ी ग्रो हुआ और आप लोगों को भी कुछ ना कुछ उसमें जानकारी जरूर मिला होगा जो आप लोगों के लिए यूजफुल रहे होंगे। तो दोस्तों उसमें कई सारे हमारे को सवाल आया है, क्या सर हम अपने टिकट को cancel कर सकते हैं। अधिक से ज़्यादा हमें यही सवाल आया है कि क्या सर हम अपने टिकट को cancel कर सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं कि आप अपने टिकट को cancel कर सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों अगर आपका टिकट waiting में ही रह जाता है और चार्ज प्रीपेड हो जाता है तो दोस्तों आप अपने टिकट को cancel कर सकते हैं। आपका जो भी चार्ज होगा स्लीपर का साठ रुपये काट के या एसी का आपको पैंसठ रुपये काट के, जिस भी थ्रू आपका पेमेंट मोड में डेबिट किए हैं उसी थ्रू आपके बैंक या वॉलेट में आपका पैसा को क्रेडिट यानी refund कर दिया जाएगा। किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा। आप अपने टिकट को cancel करें या ना करें, ऑटोमेटिक भी cancel हो जाता है। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप अपने टिकट को cancel करना चाहते हैं तो आप अपने टिकट को cancel कर सकते हैं या ऐसे ही छोड़ देंगे तो आपका टिकट ऑटोमेटिक cancel हो जाएगा और आपका पैसा सात दिनों के अंदर में आपका पूरा पैसा refund मिल जाएगा। स्लीपर का होगा तो साठ रुपये चार्ज कट के आपको refund मिल जाएगा। ये मैं आपको रिपीट इसलिए कर दे रहा हूँ ताकि आपको समझ आ सके कि कितने रुपये हमारा चार्ज लगेगा, इसलिए मैं आपको रिपीट पे रिपीट बता दे रहा हूँ। अगर दोस्तों आप waiting ticket से सफ़र कैसे करते हैं बिना फाइन मारे, अगर दोस्तों इसके ऊपर आपको वीडियो चाहिए तो वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में आपको एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इस वीडियो को भी बात कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप waiting ticket से सफ़र करना चाहते हैं बिना फाइन मारे तो उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे मिल जाएंगे, तो उस वीडियो पर क्लिक करके उस वीडियो को भी वॉच कर सकते हैं। काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा, तो उस वीडियो को भी आप जाकर जरूर देख सकते हैं। तो दोस्तों I hope इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। अगर दोस्तों वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी यूजफुल रहता है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को ऑल पे प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूले और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे।